नमस्कार, आप देख रहे हैं aaj tak digital और मैं हूं आपके साथ अनूप आकाश वर्मा और मेरे साथ हैं क्राइम तक के एसोसिएट एडिटर चिराग गोठी। चिराग, बहुत बहुत स्वागत है आपका। और जो खबर है वो खबर sdm jyoti maurya, उनके पति आलोक मौर्य, मनीष दुबे, एक और एंगल है। अब एंगल है गुलाबी गैंग का। गुलाबी गैंग की राष्ट्रीय कमांडर अपने आप को जो कहती हैं संपत पाल, मीडिया के सामने आई हैं और न सिर्फ मीडिया के सामने आई बल्कि आज वो महोबा में कार्यालय भी गई थी जहां पर कलेक्ट्रेट बैठते, और इसके बाद वहां पे थोड़ा साइलेंट प्रोटेस्ट किया गया और उसके बाद जब मीडिया से बातचीत की गई है तो ये बताया गया है कि संपत पाल और गुलाबी गैंग की तो पहचान ही डंडा है, मनीष दुबे को हम डंडे से ठीक कर देंगे अगर कार्रवाई नहीं हुई। सवाल ये, कार्रवाई में देरी किस बात की है जब सब कुछ हो गया तो?
बात आपकी सही है, प्रशासनिक डिसीजन होते हैं, कई बार होता है कि एक दो दिन लग जाते हैं, लेकिन चूंकि जब सिफारिश की गई, सिफारिश में तो साफ साफ ये कहा गया कि भाई एफआईआर दर्ज हो, प्लस जो तीन आरोप थे, जो मेजर आरोप थे, जिसमें पहला था कि इनके संबंध है ये साफ हो गया है jyoti maurya से, दूसरा ये साफ हो गया है कि ये दहेज की प्रताड़ना करते थे, दहेज के लिए प्रताड़ित करते थे, और तीसरा एक और लेडी ने इनके खिलाफ कंप्लेंट की थी। ये तीनों बातें, हाँ, ये तीनों बातें ही सच हो गई हैं जो रिपोर्ट कहती है, और रिपोर्ट कोई आपने और मैंने नहीं बनाई है, वो रिपोर्ट डीजी है, उन्होंने इंटरनल इंक्वायरी करी है जिसके आधार पर ये हुआ है।
महिला होमगार्ड ने।
अब सवाल ये उठता है कि क्या वेट किस बात का किया जा रहा है और क्या कोई ऐसी पहुंच है मनीष दुबे की कि उस पर हाथ नहीं डाला जा रहा, या कोई सरकार को किसी तरह का कोई एप्रीहेंशन है, क्या वजह है, क्यों सीधी कार्रवाई नहीं हो रही? जब सीधा सीधा आ गया सीधी कार्रवाई कर दीजिए।
लेकिन रिपोर्ट तो जो डीजी होमगार्ड, जो रिपोर्ट आई है डीआईजी स्तर की जांच में, वो तो साफ कह रही है कि आपकी इन गतिविधियों से जो भी अब तक हुई हैं, जो तीन मामले कोरे कोरे सामने आए, इससे विभाग की छवि को बट्टा पहुंचा है, बट्टा लगा है, इस पे धब्बा पहुंचा है, तो क्यों ना आपके खिलाफ एक्शन लिया जाए। ये ये जो तमाम चीज़ें चल रही हैं, jyoti maurya का अपना चल रहा है, इन सब के बीच चिराग, कहीं ना कहीं आलोक मौर्य जो उनके पति हैं, जो कानूनी लड़ाई भी लड़ रहे हैं, उनके प्रति लोगों की सिंपैथी अब देखने को मिल रही है। अभी जो कल भी हमने वीडियो किया उस पर भी अगर आप कमेंट्स देखेंगे तो सिंपैथी आ रही है। या आज गुलाबी गैंग की जो कमांडर संपत पाल जो समर्थन में गई हैं और उन्होंने कहा है कि अगर महोबा का नाम इस तरीके से खराब किया जाएगा तो हम जगह जगह प्रदर्शन करेंगे और हमारा प्रदर्शन डंडे के जोर पर होता है। तो ये जो आम लोगों लोग कनेक्ट कर रहे हैं आलोक मौर्य से, इसके पीछे क्या बड़ी वजह आप मान रहे हैं?
देखिए, मुझे लगता है जो इसके पीछे मेन वजह है, सोशल मीडिया में आकर एक शख्स अगर रोएगा और वो बताएगा कि उसकी पत्नी SDM है, और ये बताएगा कि उसने पढ़ाया, और वो बताएगा कि मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया, और वो बताएगा कि भाई इस पूरे मामले में उसका फेयर है, और ये भी बताएगा कि वो तो रिश्वत भी लेती थी, तो नेचुरली सबका इंटरेस्ट बढ़ जाएगा कि ऐसा कौन सा मामला है भाई, ये कौन है। इसीलिए मामला सोशल मीडिया पर हाई प्रोफाइल, चूंकि इसमें आरोपी थे, आरोपी नहीं कहूँगा अभी तो, मतलब संदिग्ध कह सकते हैं उनको। तो इसमें तीन पात्र मेन थे, आलोक मौर्य, jyoti maurya और साथ में मनीष दुबे। अब सवाल ये उठता है कि दो चीजें तो क्लियर हो गई, दो तो दो कंप्लेंट गई है jyoti maurya के फेवर, मतलब बिहाफ पर, जिसमें एक तलाक की कंप्लेंट, एक दहेज की, दो कंप, एक कंप्लेंट, एक जो जांच हुई वो मनीष दुबे के खिलाफ हो गई। यानी ये चीज तो साफ हो गई कि मनीष दुबे दोषी है और ज्योति मौर्य दोषी है। एक एक पार्ट सच इंटरनल इंक्वायरी।
जो इंटरनल इंक्वायरी हुई है उस एक पार्ट में, हाँ।
अब जहां तक बात है तलाक की, वो तो अभी कोई डिसाइड नहीं हुई पिटीशन। दूसरा, जहां तक बात है इस मामले में जो दहेज का मामला दर्ज करा है उसमें कोई गिरफ्तारी अभी आलोक मौर्य की नहीं, तो क्या ऐसा माना जाए कि आने वाले वक्त में आलोक मौर्य को पुलिस गिरफ्तार कर लेगी? देखिए, आपने आरोप लगाए, फेयर इनफ, आपको सबूत देने पड़ेंगे और एक उसके लिए एक कंप्लेंट होनी चाहिए फॉर्मल। ये नहीं कि आपने मीडिया में आके सामने आरोप लगा दिया, आपने क्या कोई कंप्लेंट करी, क्या पुलिस ने उस पर कोई कॉग्निजेंस लिया? यानी रिश्वत वाली बात, सबसे बड़ी बात जो आलोक मौर्य ने की, मैं मान सकता हूं कि उन्होंने पढ़ाया होगा, मैं ये बात मान लेता हूं। मैं ये भी मान सकता हूं कि पढ़ाने के बाद कुछ ऐसी दोनों के बीच में विवाद हो गया कि वो साइडलाइन हो गई, उनका अफेयर हो गया, ये भी मैं मान सकता हूं। लेकिन ये बात हम दरकिनार नहीं कर सकते कि अभी भी आलोक मौर्य ने जो कंप्लेंट्स दी हैं, जितनी भी दी हैं व्हाटएवर, उस पर कोई आ, कोई ऑफिशियल मामला दर्ज हुआ है, क्योंकि ऐसे में आने वाले वक्त में ये संभव जरूर है कि दहेज मामले में अरेस्ट कर ले आलोक मौर्य को, लेकिन जब आलोक मौर्य के जो विवाद है,
आप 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 चिराग, आप आप जो बात कह रहे हैं, यानी कि जो आलोक मौर्य ने जो कंप्लेन मनीष दुबे के खिलाफ की होमगार्ड विभाग में, उसके बिहाफ पर एक इंक्वायरी हुई और उसके बिहाफ पे आज उनके निलंबन की बात कही जा रही है। यहां तो प्रोसेस ठीक था, क्या यही प्रोसेस ज्योति मौर्य के साथ नहीं किया, ये बात कह रहे हैं आप?
एक ये भी बात है, कहाँ हुआ बताइए आप, इंक्वायरी हुई कोई? या तो कोई इंटरनल इंक्वायरी हुई हो ज्योति मौर्य के अगेंस्ट में भी, ऐसी कोई इंक्वायरी नहीं हुई। आलोक मौर्य कंप्लेंट पर कंप्लेंट दिए जा रहे हैं लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हो रही। आप समझिए बात को, इस समय जो लीगल अगर देखा जाए कि वेटेज किसका है, किस कंप्लेंट का है, वो ज्योति मौर्य का। दो कंप्लेंट उनकी तरफ से, दोनों में वो शिकायत करता, तो वजन उनकी बात में है। आलोक मौर्य की तरफ से कोई भी स्पेसिफिक कंप्लेंट नहीं है और ना रजिस्टर्ड है। पहली बात, आपने आरोप लगाए, क्या पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया, क्या आपने कोई सबूत दिए? आपने पढ़ाया, आपने पैसे खर्च किए, अच्छी बात है, आपको सम्मान मिलना चाहिए इस बात पर कि आपने अपनी पत्नी का ध्यान रखा, उनकी करियर का ध्यान रखा, लेकिन जो दूसरी चीजें हैं उसको हम कैसे दरकिनार कर सकते हैं, इग्नोर कर सकते हैं?
कल कल आलोक मौर्य ने मीडिया से बातचीत में जब वो सुनवाई के बाद कोर्ट से बाहर निकले तो उन्होंने एक समझौते की भाषा बोलते हुए नजर आए कि मैं ज्योति मौर्य से समझौते के लिए भी तैयार हूं, मुझे अपनी दोनों बेटियों की भी चिंता है। जब ये बातें आलोक मौर्य कहते हैं तो क्या वो आम जनमानस को अपनी तरफ खींच खींचते हैं, कनेक्ट करती हैं ये बातें? ये बातें क्या उनका पक्ष को और मजबूत करती हैं? लेकिन दूसरा सवाल ये, इस मजबूती से तो अदालत में तो कुछ नहीं होगा।
देखिए, आपने बहुत अच्छी बात पूछी कि अब आप अगर सोशल मीडिया या किसी भी प्लेटफॉर्म पर जाकर ये बातें करेंगे कि मुझे अपने बच्चों से बहुत प्यार है, तो नेचुरली कोई इस बात को बुरा नहीं मानेगा और ये कहेंगे मैं समझौते को तैयार हूँ। समझौते को तो तब आप तैयार होगे जब पहले आपने उनकी शीशा लेदर नहीं की होती, आपने तो पूरी शीशा लेदर कर दी। अगर एक इस एस्पेक्ट से सोचें, अब दूसरे एस्पेक्ट से आ जाओ कि अगर ज्योति मौर्य की गलती है तो तो उन्होंने सही किया कि भाई ज्योति मौर्य को ऐसा नहीं करना चाहिए था, अफेयर नहीं करना चाहिए, तमाम चीजें जो आरोप है। कहने का मतलब ये है कि
नहीं, और भी संगीन आरोप है, जान से मारने तक की धमकी के आरोप है, मनीष दुबे और ज्योति मौर्य दोनों पर ही आरोप।
तो लाए ना सबूत, क्यों नहीं ला रहे हैं? लेकर आए सबूत, मुकदमा दर्ज करवाए, नहीं कर रहे कोर्ट चले जाएं, कहीं कुछ भी नहीं हो रहा। हो क्या रहा है? हो उल्टी तरफ से रहा है, यानी कि ज्योति मौर्य की तरफ से तलाक की एप्लीकेशन उन्होंने दी, दूसरा जो मामला दहेज वाला उन्होंने दर्ज कराया, इंटरनल इंक्वायरी में मनीष दुबे पर कार्रवाई हो गई, मतलब मनीष दुबे गए, इधर से जो है वो जो आलोक के ऊपर अब गिरफ्तारी की तलवार है, तो कहने का मतलब है सबसे ज़्यादा सेफ कौन है इस समय? ना तो इंक्वायरी jyoti maurya की इंटरनली हो रही और ना उनके खिलाफ कोई मुकदमा, तो सबसे सेफ तो वही हो गई ना। और सबसे ज़्यादा गुनहगार कौन हो गया? मनीष दुबे और आलोक, एक तरह से देखा जाए टेक्निकली तो।
बिल्कुल।
ऐसे में भाई सच तो सामने आना चाहिए। ऐसा नहीं होता कि कोई आदमी आरोप लगाया जा रहा है तो उसके आरोप सारे निराधार हों, कुछ बात ज़रूर है।
क्या इसके पीछे क्या वजह हो सकती है? क्या कानूनी सलाह नहीं मिल पा रही सही से कि इस बात को आप यथायोग्य मंच पर कहिए, या कुछ छिपाया जा रहा है आलोक मौर्य की तरफ से भी? कुछ तो है ना इसमें?
आप मुझे बताइए, आप मुझे बताइए कि
हाँ, सिर्फ आरोप लगाकर तो नहीं आ, कुछ हो सकता।
आप लाइए ना, आपने इतने बड़े आरोप लगाए, आप सबूत भी ले आइए, फिर सबूत भी ले आइए। और ऐसा नहीं है कि अगर पुलिस मुकदमा नहीं दर्ज करती तो कोर्ट नहीं है, कोर्ट भी दर्ज करती है, कोर्ट भी दर्ज करवाती है मुकदमा।
ठीक है। हम्म,
चले जाइए कोर्ट, पैसा खर्च कीजिए थोड़ा। और अगर पैसा आपके पास नहीं है, मान लीजिए मैं मानता हूँ नहीं है आपके पास सारी, ऐसे बहुत लोग होते हैं जो हेल्प करने के लिए उस समय तैयार होते हैं, पहली बात।
हम्म, ठीक है।
दूसरी बात, आप मीडिया में क्यों आए? सबसे पहला मैं सवाल पूछना चाहूँगा आलोक मौर्य से, क्यों आए मीडिया में आप? क्या क्या आप नहीं, लेकिन आप जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है वहाँ क्यों नहीं गए?
लेकिन मीडिया में ना आए होते तो फिर इतनी चर्चा भी तो ना होती।
आप क्या पुलिस के पास गए? और अगर गए उन्होंने मुकदमा दर्ज नहीं किया तो क्या आपने मीडिया को आके वो बात बताई कि पुलिस ने मुकदमा नहीं दर्ज किया? पुलिस मुकदमा नहीं दर्ज करती, आप कोर्ट जा सकते हैं, आप कोर्ट जा सकते हैं।
कुछ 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 बिंदु हैं जिन पर आलोक मौर्य को भी आ, कम से कम क्लियरिटी देनी होगी और उसमें अभी थोड़ा सा संदेह बना हुआ है। आ, ये कानूनी दांव पेच हैं और कानूनी दांव पेच तो कानून के दरवाजे पर जाकर ही कोर्ट में ही होगा।
इसमें मैं एक चीज़ और ऐड ऑन करना चाहूँगा अनूप भाई कि गलती सिर्फ एक पक्ष की नहीं है।
हाँ।
अगर ये हम मान लें कि ठीक है, टेक्निकली जो वेटेज है वो jyoti maurya की कंप्लेंट में इस समय लग रहा है क्योंकि मामला दर्ज है।
हम्म, हाँ।
alok maurya की हर बात को हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। रियलिटी होनी चाहिए, सच आना चाहिए सामने। वो मीडिया में क्यों गए, जो बातें हैं सच आना चाहिए।
बिल्कुल सच आ, सच आना चाहिए और कम से कम जो आरोप लगाए हैं, चाहे वो करप्शन के हैं, चाहे वो जान से मारने की धमकी देने के हैं, ये सारे मामले पहले दर्ज होंगे, उसके बाद ही इनका कोई वजूद बनता हुआ नजर आएगा, वरना ये सब सिर्फ हवा हवाई बातें साबित होंगी। आलोक मौर्य को इस एंगल से भी सोचना होगा कि जो आरोप वो लगा रहे हैं उसे एक अंजाम तक लेकर जाने की उनकी खुद की, आ, की रणनीति क्या है, इस पर भी बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया चिराग इस तमाम बातचीत के लिए आपका। यहाँ रुक रहे हैं लेकिन आप कहीं जाइएगा नहीं, बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aaj tak digital.